हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं विवेक कुमार। आप सभी लोगों का crime ki kahaniya में हार्दिक स्वागत करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे से होंगे। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। बाहुबली atiq ahmad हत्याकांड के बाद उसके परिवार का नाम हर तरफ सुनाई दे रहा है, लेकिन एक नाम और भी है जो चर्चाओं में बना हुआ है और वो नाम है सपा विधायक पूजा पाल का, जिनके पति राजू पाल को अतीक के गुर्गों ने सरेआम मौत के घाट उतार दिया था। तभी से वह atiq ahmad गैंग के सामने निडरता से डटी रहीं। आइए आपको बताते हैं अतीक गैंग से लोहा लेने वाली पूजा पाल की कहानी। पूजा पाल का परिवार तत्कालीन इलाहाबाद शहर में कटघर मोहल्ले में रहता था। वहीं रहकर उन्होंने पढ़ाई लिखाई की। पूजा पाल की शादी 16 जनवरी 2005 राजू पाल के साथ हुई थी। तब राजू पाल इलाहाबाद शहर पश्चिमी सीट से बसपा विधायक थे। पूजा ब्याह कर अपनी ससुराल धूमनगंज स्थित उमरपुर नीवां पहुंची थी। उनकी शादी के महज 9 दिन बाद ही उनके विधायक पति राजू पाल की गोलियों से भूनकर हत्या कर दी गई। इसके बाद वो पति की हत्या के मामले में पैरोकार बनी और उन्होंने सियासत में कदम रखा। कहानी में आगे बढ़ने से पहले crime ki kahani चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूले। पति की हत्या के बाद उपचुनाव में बसपा ने उन्हें टिकट दिया, लेकिन वह चुनाव हार गईं। हालांकि अगली बार साल 2007 के विधानसभा चुनाव में वह इलाहाबाद शहर पश्चिम से बसपा की विधायक चुन ली गईं। इसके बाद 2012 में भी पूजा ने दोबारा इसी सीट पर जीत दर्ज की। साल 2017 में उन्हें बीजेपी के सिद्धार्थनाथ सिंह ने चुनाव हरा दिया, लेकिन 2022 के विधानसभा चुनाव में पूजा पाल सपा के टिकट पर चायल से विधायक चुनी गईं। 2022 में चुनाव के दौरान उन्होंने जो हल्फनामा दाखिल किया था, उसमें उन्होंने अपनी पति का नाम ब्रिजेश वर्मा लिखा था और अपना निवास मल्लावा, मेहंदी खेड़ा, गोसवा, हरदोई लिखा था। इस बात से खुलासा हुआ था कि पूजा पाल ने गुपचुप तरीके से दूसरी शादी कर ली थी। राजू पाल हत्याकांड की कहानी को समझने के लिए हमें करीब 18 साल पीछे जाना होगा। देश में आम चुनाव हो चुका था। साल 2004 में यूपी की फूलपुर लोकसभा सीट से बाहुबली नेता atiq ahmad सपा के टिकट पर जीत हासिल कर सांसद बन चुके थे। उनके सांसद बन जाने से इलाहाबाद शहर पश्चिम विधानसभा सीट खाली हो गई थी। कुछ दिनों बाद उपचुनाव का ऐलान हुआ। इस सीट पर सपा ने सांसद atiq ahmad के छोटे भाई अशरफ को अपना उम्मीदवार बनाया।
जबकि बहुजन समाज पार्टी बसपा ने अशरफ के सामने राजू पाल को अपना प्रत्याशी बनाकर चुनाव मैदान में उतार दिया। जब उपचुनाव के नतीजे सामने आए तो atiq ahmad के भाई अशरफ को हार का मुंह देखना पड़ा और बसपा प्रत्याशी राजू पाल ने जीत हासिल की। उपचुनाव में अशरफ की हार से atiq ahmad के खेमे में खलबली थी, लेकिन धीरे धीरे मामला शांत हो चुका था। विधायक बन जाने के महज कुछ दिनों बाद ही राजू पाल की शादी पूजा पाल के साथ हो गई थी। मगर राजू पाल के विधायक बनने और शादी की खुशी ज्यादा दिन कायम न रह सकी। पूजा के हाथों की मेहंदी अभी पूरी तरह से उतरी भी नहीं थी कि 25 जनवरी 2005 को पहली बार विधायक बने राजू पाल की दिनदहाड़े गोली मारकर हत्या कर दी गई। इस हत्याकांड में देवी पाल और संदीप यादव नाम के दो अन्य लोग भी मारे गए थे, जबकि दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए थे। इस सनसनीखेज हत्याकांड ने यूपी की सियासत को गरमा दिया था। इस सनसनीखेज हत्याकांड में सीधे तौर पर तत्कालीन सांसद atiq ahmad और उनके भाई अशरफ का नाम सामने आया था। दिन दहाड़े विधायक राजू पाल की हत्या से पूरा इलाका सन्न था। बसपा ने सपा सांसद atiq ahmad के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था। उसी दौरान दिवंगत विधायक राजू पाल की पत्नी पूजा पाल ने थाना धूमनगंज में हत्या का मामला दर्ज कराया था। उस एफआईआर में सांसद atiq ahmad, उनके भाई अशरफ, खालिद अजीम को नामजद किया गया था। मामला दर्ज हो जाने के बाद पुलिस ने मामले की छानबीन शुरू कर दी थी। विधायक राजू पाल हत्याकांड की जांच पड़ताल और छानबीन में जुटी पुलिस ने रात दिन एक कर दिया था। पुलिस ने इस हत्याकांड की विवेचना करने के बाद तत्कालीन सपा सांसद atiq ahmad और उनके भाई समेत 11 लोगों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की थी। इस हाई प्रोफाइल मर्डर केस में राजू पाल की पत्नी पूजा पाल का चचेरा भाई उमेश पाल एक अहम चश्मदीद था। जब केस की छानबीन आगे बढ़ी तो उमेश पाल को धमकियां मिलने लगी थीं। अतीक के गुर्गे भी उसे डरा धमका रहे थे। उस वक्त उसने पुलिस और कोर्ट से सुरक्षा की गुहार भी लगाई थी। उमेश पाल पर लगातार अतीक के गुर्गे अपने बयान बदलने का दबाव बना रहे थे। उसे गवाही से पीछे हटने के लिए कह रहे थे, लेकिन जब वो नहीं माना तो कहा जाता है कि बाहुबली अतीक ने साल 2006 में उमेश पाल को अगवा करा लिया था और उसे बंधक बनाकर रखा था। इसी के बाद उमेश पाल ने अदालत में जाकर राजू पाल हत्याकांड में atiq ahmad के पक्ष में गवाही दी थी।
इस बात से उसकी रिश्ते की बहन पूजा पाल काफी नाराज हुई थी। हालांकि अतीक के चंगुल से मुक्त हो जाने के कुछ दिनों बाद इस मामले में उमेश पाल ने atiq ahmad के खिलाफ थाने जाकर मुकदमा दर्ज करवाया था। उसने atiq ahmad पर उसे अगवा कर जबरन अपने पक्ष में गवाही करवाने का आरोप लगाया था। इसके बाद इस मामले में जांच और सुनवाई चलती रही, लेकिन राजू पाल की पत्नी पूजा पाल और उनका परिवार इस मामले की छानबीन से संतुष्ट नहीं था। लिहाजा इस मामले की जांच uttarpradesh सरकार ने सीबीसीआईडी को सौंपी दी थी। सीबीसीआईडी ने पांच आरोपियों के खिलाफ पूरक आरोप पत्र दाखिल किया था। उसमें मुस्तकिल मुस्लिम उर्फ गुड्डू, गुल हसन, दिनेश पासी और नफीस कालिया को आरोपी बनाया गया था। सीबीसीआईडी की जांच से भी दिवंगत विधायक राजू पाल की पत्नी पूजा पाल और उनका परिवार नाखुश था। निराश होकर पूजा पाल ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया और सीबीआई जांच की मांग की। मामले को सुनने के बाद देश की सबसे बड़ी अदालत ने 22 जनवरी 2016 को इस मामले की जांच सीबीआई को सौंपने का फरमान सुनाया था। जब राजू पाल हत्याकांड की सीबीआई जांच की बात सामने आई थी तो उमेश पाल को इस मामले में फंसने का डर सताने लगा था। इसलिए एक दिन वो पाल समाज के कई नेताओं और प्रभावशाली लोगों को लेकर राजू पाल के घर पहुंच गया था और वहां उसने पूजा पाल के सामने हाथ जोड़कर कहा था कि अब सहयोग कीजिए और हम लोग गवाही देंगे। इस बात पर पूजा पाल ने कहा था कि आए हो तो निराश नहीं करेंगे, ईमानदारी से लड़ना चाहते हो तो साथ देंगे। इसके बाद पूजा पाल खुद कई बार उमेश को लेकर कोर्ट जाती थी। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर सीबीआई ने राजू पाल हत्याकांड में नए सिरे से 20 अगस्त 2019 को मामला दर्ज किया और छानबीन शुरू कर दी। करीब तीन साल विवेचना करने के बाद सीबीआई ने सभी आरोपियों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की। दिवंगत विधायक राजू पाल हत्याकांड की सुनवाई करते हुए सीबीआई कोर्ट की स्पेशल जज कविता मिश्रा ने छह आरोपियों के खिलाफ आरोप तय किए। इस हत्याकांड में पूर्व सांसद atiq ahmad के भाई पूर्व विधायक अशरफ सहित अन्य लोग शामिल थे। सभी आरोपियों के खिलाफ हत्या, हत्या की साजिश और हत्या के प्रयास में आरोप तय किए गए थे। हालांकि कोर्ट के सामने आरोपियों ने आरोपों से इनकार करते हुए ट्रायल की मांग की थी।
मामले की सुनवाई के लिए कोर्ट में आरोपी अशरफ और फरहान को जेल से लाकर पेश किया गया था, जबकि जमानत पर चल रहे रंजीत पाल, आबिद, इसरार अहमद और जुनैद खुद आकर कोर्ट में पेश हुए थे। दरअसल राजूपाल हत्याकांड में उमेश की गवाही पर ही बाहुबली atiq ahmad समेत सभी आरोपियों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल की गई थी। उमेश पाल को पहले भी धमकियां मिलती रहती थीं। यही वजह है कि उसे यूपी पुलिस ने कोर्ट के आदेश पर दो सुरक्षाकर्मी यानी गनर उपलब्ध कराए थे। मगर बीते शुक्रवार को प्रयागराज के धूमनगंज इलाके में उमेश पाल पर पूरी तैयारी के साथ जानलेवा हमला किया गया और उसकी हत्या कर दी गई। पुलिस और एसटीएफ अब पूरे मामले की छानबीन कर रही है। राजू पाल हत्याकांड की पैरोकार और समाजवादी पार्टी की विधायक पूजा पाल ने उमेश पाल हत्याकांड के बाद अपनी सुरक्षा की गुहार लगाते हुए uttarpradesh के सीएम योगी आदित्यनाथ जी से मुलाकात की थी। इससे पहले पूजा पाल ने कहा था, अगर मेरी हत्या होती है तो राजू पाल मर्डर केस का मुकदमा बंद हो जाएगा। मुझे और मेरे गवाहों को सुरक्षा की जरूरत है। मुझे भी डर है। मैं मांग करती हूं कि जिस तरह से atiq ahmad से मैं लड़ी हूं, अब मुझे भी सुरक्षा दी जाए। उन्होंने कहा, बीजेपी नेता सिद्धार्थ नाथ सिंह को यही नहीं मालूम है कि राजू पाल हत्याकांड में मैं वादी थी। सिद्धार्थ जी को हत्याकांड की याचिका पढ़नी चाहिए। इस कहानी के बारे में अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसी ही अपराध की सच्ची कहानियों के लिए हमारे चैनल crime ki kahaniya को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।